प्रदेश वन रक्षक जेल प्रहरी का जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी दिन पहले हो चुका है, आपको पता है, और अभी कुछ दिन कुछ दिन पहले जो है पटवारी का रिज़ल्ट भी आपको देखने के लिए मिल गया। ओके, तो यहाँ पर अगर हम लोग ये बात करें कि इसका वन रक्षक का, जेल प्रहरी का या जो डिप्टी जेलर का उसका रिज़ल्ट कब तक आएगा, तो ये बहुत सिंपल सी चीज़ है कि देखिएगा रेल आपका पटवारी के लिए जितने फॉर्म भरे गए थे, ओके, लगभग इतने, ऐसा नहीं बोलूँगा पटवारी के जो है लगभग इतने ही फॉर्म भरे गए थे। अगर देखा जाए थोड़े बहुत जो है अगर हम बोल सकते हैं तीन चार लाख जो है कम ही भरे गए थे, ओके, मतलब इससे कम फॉर्म भरे गए थे। और आप बात करें इसमें फॉर्म ज़रूर कम भरे गए हैं, लेकिन ओके प्रोसेस सेम है, जो प्रोसेस पटवारी में है वही प्रोसेस इसमें है, बस इसमें एक डिप्टी जेलर का जो है और इनका जो है फॉरेस्ट गार्ड का जो है यहाँ पर जो है <laughs> इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा, ठीक है, और कुछ नहीं है, ठीक है। लेकिन रिज़ल्ट जो है वो आएगा व्यापम के ही अकॉर्डिंग, व्यापम ही इसको सेट करेगा कि ये रिज़ल्ट कब तक आएगा, क्या आएगा, वो सारी चीज़ें जो है वो ही जो है देगा, ठीक है। <clears throat> अब एक दिक्कत आती है कि रिज़ल्ट कब तक आएगा, कट ऑफ आएगा, कट ऑफ कितना रहेगा, वेटिंग लिस्ट बनेगी कि नहीं बनेगी? भाई बिल्कुल बनेगी। देखिए फॉरेस्ट गार्ड में दो तरीके की हैं, एक तो वन रक्षक है और एक और जो गार्ड है वो है, ठीक है। एक जेल प्रहरी है और एक जेल प्रहरी के साथ में एक और डिप्टी जेलर का अलग से एग्ज़ाम आपने दिया होगा, ठीक है। वो डिप्टी जेलर वाला जो एग्ज़ाम है वो एक अलग चीज़ है, ध्यान दीजिएगा। आप जब एग्ज़ाम फॉर्म भर रहे होंगे तो आपको जो भी कंप्यूटर वाले जहाँ भी भरवाया होगा, आपने घर से भरा होगा, तो आपको एक अलग से ऑप्शन आया होगा कि डिप्टी जेलर का भी एग्ज़ाम भरना है या नहीं भरना है। भरना है तो यस करें, उसके अलग से पैसे लगे होंगे क्योंकि वो एग्ज़ाम ही अलग से हुआ है, ओके। तो उसकी बात हम बाद में करेंगे, उसका रिज़ल्ट अलग से आ सकता है या एक साथ आ सकता है, दोनों ही बात हैं, ओके। क्योंकि एग्ज़ाम अलग से हुआ है तो रिज़ल्ट भी आप आई थिंक उसका अलग से ही आएगा। बस एक ही दिन में एग्ज़ाम करा दिया गया है, क्यों करा दिया गया है, स्टूडेंट को दिक्कत ना आए, और प्लस एक और दिक्कत ना हो कि भैया जो एग्ज़ाम हो रहा है उसी के साथ साथ भी एग्ज़ाम हो जाए, ओके, जिससे बच्चों को आने आने में दिक्कत ना हो। लेकिन एग्ज़ाम वो अलग अलग, जेल प्रहरी और डिप्टी जेलर दोनों का अलग अलग पेपर हुआ है, ये सभी को पता होगा, ओके। फ्रेंड्स अगर आप ऑनलाइन फीस पे जाएंगे तो बहुत सारी आपको वीडियोस मिल जाएंगी जो आपको हेल्प करेंगे आपके एग्जाम के लिए, आकर एक बार चेकआउट जरूर करेंगे। अभी देखिए मैथ का प्रैक्टिस टेस्ट मैं करा रहा हूँ, डाल रहा हूँ आपके प्रैक्टिस टेस्ट जो कि आपके और भी अदर एग्जाम में काम में आएंगे। अगर एमपी पुलिस के लिए पढ़ रहे हैं तो एमपी पुलिस के लिए तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, आप जाकर एक बार ज़रूर चेकआउट करिएगा, ओके। देखिए भाई अगर हम बात करते हैं इस चीज़ के ऊपर कि रिज़ल्ट कब तक आएगा, तो आज आई थिंक आपका जो ये वाला महीना है यानी कि जुलाई वाला महीना ये पूरा निकल जाएगा, ओके। तो जुलाई वाला ये महीना है ये तो पूरा ही पूरा निकलना है, ओके। और अगर हम बात करें इससे दो चार दस दिन के बाद यानी आपका फर्स्ट वीक और फर्स्ट वीक और सेकेंड वीक के बीच में जो है इसका रिजल्ट आएगा, ओके, अगस्त के समथिंग में, ठीक है। इसका रिजल्ट की बात नहीं करेंगे, रिजल्ट आएगा, ओके, उसके बाद रिजल्ट आएगा, उसके बाद आप जो जो है जो भी चीज़ें करते हैं रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के बाद में कट ऑफ वगैरह जो भी हम बात कर लेते हैं कितना कितना हो सकता है। देखिए आप सभी को पता है कि जो इसका अनरिजर्व कैटेगरी का रिजल्ट है यानी कि कट ऑफ है वो बहुत कम जाएगा। इसका कट ऑफ कम क्यों जाएगा, कारण ये है कि क्योंकि क्वेश्चन पेपर बहुत ज़्यादा टफ बना था, ओके।
और इसमें कई बार ये हुआ है, आपको ये भी पता है कि जो चक्रवात था, ओके, जो तूफान वगैरह आ रहा था उसके वजह से जो है बहुत सारी जगहों पर जो है दिक्कत आ रही थी कि स्टूडेंट नहीं पहुंच पा रहे थे या लाइट वगैरह चली जा रही थी, आपको पता भी होगा इसके बारे में। तो कई सेंटर्स पर जो है आधे अधूरे एग्ज़ाम भी हुए हैं, ओके, लेकिन इसकी पुष्टि अभी तक नहीं हुई है कि उनको कुछ करा जाएगा या नहीं करा जाएगा, क्योंकि कहीं कहीं पर लाइट चली गई थी, किसी का एक घंटे का एग्ज़ाम रह गया, किसी का आधे घंटे का रह गया, किसी का बीस मिनट का रह गया, ऐसा रह गया, ठीक है। उसको क्लैरिफाई नहीं किया गया अभी भी, ओके, क्योंकि शायद रिपोर्टिंग नहीं करी गई, ओके। सेंटर अगर रिपोर्टिंग करता है तभी जो है ये एक्शन लेते हैं, ओके। सेंटर ने रिपोर्टिंग नहीं करी तो कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है, ओके। अगर हम बात करें यहाँ पर जो अनरिजर्व कैटेगरी का जो कट ऑफ रहेगा, ओके, अगर हम बात करें वो रह सकता है आपका 62 से लेकर 68। मैं 68 क्या बता रहा हूँ, ये 68 इतना ज़्यादा क्यों बता रहा हूँ, 62 जो है बिना नॉर्मलाइज, बिना नॉर्मलाइज जो रॉ मार्क है वो है, और ये है 68 आपके कैसे जो नॉर्मलाइजेशन होने के बाद में नंबर आते हैं, क्या नॉर्मलाइजेशन होने के बाद में जो नंबर आते हैं, ये नॉर्मलाइजेशन है, ओके ओके, इतना समझिएगा, 62 से 68 के लगभग लगभग नंबर रह सकता है, ओके। ओबीसी की हम बात करें, ओबीसी का नंबर, ओबीसी का कितना जा सकता है, ओबीसी का आराम से आपका 55 से लेकर आपका 62 या 64 का समथिंग रह सकता है। ये ये रॉ मार्क है, यहाँ पे ये रॉ, रॉ मार्क दिख रहे हैं आपको, ओके, कितना रॉ मार्क दिख रहा है, ओके। और यहाँ पर ये मिल रहा है नॉर्मलाइजेशन, ओके, नॉर्मलाइजेशन या फिर हम बोल सकते हैं 65 ही मान लीजिएगा, ओके। ये नॉर्मलाइजेशन के मार्क हैं जो इतने आ रहे हैं। ये जो चीज़ है वो आपको तभी बता रहा हूँ, जो बड़े बड़े जो बहुत सारे स्टूडेंट, मतलब मैंने देखिएगा मेरे पास, मेरे पास जो है कमेंट्स आते हैं, मैंने जो एनालिसिस कराया था उसके अकॉर्डिंग ही एनालिसिस कराया तो एनालिसिस में लगभग लगभग अगर हम बात करें सारी शिफ्टों को मिलाकर तो आराम से तीन से तीन से चार हज़ार जो है यहाँ पर हमारे पास कमेंट्स होंगे, और अदर चीज़ों से भी हमने जो है इसको इन जो है चीज़ों को लिया हुआ है, यानी रॉ मार्क्स वगैरह को लिया हुआ है, ठीक है, ओके। एस सी कैटेगरी की बात करें तो एस सी कैटेगरी का आराम से जो कट ऑफ जाएगा वह जाएगा 52 से लेकर ओके 60 तक, ओके। ये जो है एस सी कैटेगरी के यहाँ पर कट ऑफ जा सकता है, ठीक है। तो इतना cut off S C category का जा सकता है, ओके। अगर हम बात करें एस टी कैटेगरी की तो एस टी कैटेगरी का जो कट ऑफ जाएगा वो आराम से जाएगा आपका, ओके, आपका फोर्टी एट से लेकर आपका कितना जाएगा भैया फिफ्टी, ओके, फिफ्टी एट तक इतना कट ऑफ जाएगा। आप सोच रहे हो ये कट ऑफ कम क्यों जा रहा है, भाई कम ही जाएगा कट ऑफ, ज़्यादा नहीं जाएगा। और इसमें भी अगर हम बात करें एक चीज़ और है, ये जो कट ऑफ है वो किस बेसिस पर है कि आपको जो है हो सकता है मे बी नॉर्मलाइजेशन में अगर ज़्यादा मार्क मिल जाए, मान लीजिएगा इसमें मैंने बोला कि आपके जैसे मान लीजिए किसी के आए हैं 65 नंबर, नॉर्मलाइजेशन में उसको 10 नंबर मिल जाएंगे तो 75 हो जाएंगे, ओके, 75 नंबर हो गए उसके।
तब जो है कट ऑफ ज़्यादा चला जाएगा, जब जो है इसमें नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा मार्क्स मिल जाते हैं। तो अगर आपको पाँच चार पाँच नंबर मिल रहे हैं तो इतना ही कट ऑफ जाएगा जितना सिक्सटी एट सेवेंटी सेवेंटी से ऊपर यहाँ पर नहीं जा सकता। ओके, क्योंकि इतना हार्ड पेपर आया हुआ है, आपको पता है कि पेपर क्वेश्चन पेपर जो है ज़्यादा टफ बना हुआ। ओके, तो ये जो है कट ऑफ हो सकता है। ई ओके ई डब्ल्यू एस की बात करें तो ई डब्ल्यू एस भी लगभग लगभग आपका ओके साठ से पैंसठ के अंदर ही रहेगा, इससे ऊपर नीचे नहीं जाएगा। ओके, तो I think ये वीडियो में आपको मैंने जितनी भी जानकारी दी है वो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी है, जानकारी हेल्पफुल लगी है और ये वाले क्वेश्चन आप देख रहे हैं वो सभी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे आपके ऑनलाइन फ्री स्टडी के यूट्यूब चैनल पर जाकर एक बार चेकआउट जरूर करेंगे। इनकी सभी की पीडीएफ फ्री में मिल जाएगी आपको आपको टेलीग्राम ग्रुप पर। ओके, तो thank you for watching this video. बस आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।